हलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर चानेल महादेव इंडिया दर्शना आज हम बनाने वाले हैं वेज बिर्यानी लेकिन उससे पहले अगर आपने चानेल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीद जरूर कीजिएगा वेज बिर्यानी बनाने के लिए हमें चाहिए लोंग, दालचिनी, अद्रक लसन पेस्ट, प्याच, टमाटर और सूखी लाल मिर्च और चावल चावल को मैंने तकरीबन 20 मिनट तक पानी में भिगो के रखा था फ्लावर मैंने 1-2 मिनट तक पानी में उबाल के लिया है उसके बाद वेज बिर्यानी बनाने के लिए पतिले में मैंने तेल डाल के लिया है तेल गरम होने तक उसमें सारे गरम मसाले और उसके बाद थोड़ा हिंग डालना है फिर लाल सुखी मिर्च और प्यास डालना होगा प्यास थोड़ा लाल होने के बाद उसमें अद्रक लसन पेस्ट डालनी है उसको थोड़ा ठीक से मिक्स करने के बाद हमें उसमें बारिक कटा हुआ टमाटर डालना है फिर उसे अच्छी तरह से मिक्स करके टमाटर थोड़ा पका कर लेना है उसके बाद हमने जो भी सबजिया ली थी वो सब उसमें डालकर उसे अच्छी तरह से मिक्स करना है उसके बाद उसमें लाल मिर्च पावडर, हलदी पावडर और नमक, पुदिना और अगर अबलेबल हो तो थोड़ा दही डालना है और उसे अच्छी तरह से मिक्स करके उसमें थोड़ा पानी डालना है उसके बाद हम पतीले पे धकन रखेंगे और धकन पे थोड़ा पानी डालके सबजी आधी पका कर लेनी है और फिर जब हम चावल डालेंगे तो सबजी अब पूरी पक जाएंगी फिर धकन निकालके सबजी को अच्छी तरह से मिक्स करके लेंगे फिर उसमें थोड़ा भिगोया हुआ चावल उसमें से पानी निकाल देंगे और उसे पतीले में डालकर उसे अच्छी तरह से मिक्स करके लेंगे चावल को अच्छी तरह से पका कर लेना है उसके उपर पुदीना और धनिया डाल कर गयास बंद करना है और सब करेंगे वेच पिरियानी